गाइज आपको पता है कि मार्केट में सबसे पहली एंट्री आपको candelstick देती है, है ना। candelstick आपको सबसे पहली एंट्री देती है, उसके बाद आपको प्राइस एक्शन एंट्री देता है, उसके बाद आपको इंडिकेटर एंट्री दे देता है साथ में ही, उसके बाद आपको चार्ट पैटर्न एंट्री देते हैं, ठीक है। मतलब सबसे पहली एंट्री तो आपको कैंडल ही देती है। तो अगर आपको candelstick की पहचान है तो आप सबसे अच्छी एंट्री लेंगे, ठीक है, और सबसे अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर पाएंगे। बाद में आपको इंडिकेटर और ये सारी सारी चीज़ें कंफर्मेशन आपको देती रहती हैं, लेकिन सबसे पहली एंट्री अगर आपको चाहिए तो candelstick पर भी अगर आप सिर्फ कैंडल को ट्रेड करते हैं ना, लेकिन हर कैंडल हर जगह ट्रेड नहीं करना, ठीक है, तो आप बहुत अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर पाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम आपको वो कैंडल बताएंगे, अपन वो कैंडल डिस्कस करेंगे जिसको हम ट्रेड करते हैं, ठीक है, जिसको हमने ट्रेड किया है। और आप मानकर चलिए बहुत अच्छी एक्यूरेसी आएगी अगर आप 10 बार उस कैंडल को ट्रेड करेंगे ना, 10 बार वो कैंडल बनेगी, वो सेटअप बनेगा जो अभी आप डिस्कस करेंगे अपन इस वीडियो में, तो आप 10 में से 9 बार आपके एसएल हिट नहीं होंगे, 9 बार आपका पास हो जाएगा ट्रेड। कई बार ऐसा होता है किसी किसी मंथ में, या कई बार ऐसा हो जाता है कि आपके 8 बार पास होते हैं और 2 आपके एसएल हिट हो जाते हैं, ठीक है। तो इतनी अच्छी एक्यूरेसी आपको देखने को मिलेगी। बहुत सिंपल कैंडल है, कुछ नहीं करना आपको, कोई इंडिकेटर नहीं लगाना मार्केट में, कोई पैटर्न नहीं समझना, सिर्फ आप उस कैंडल को देखेंगे, आपका सेटअप बनेगा, आप ट्रेड कर लेंगे बस। और आप देखेंगे बहुत अच्छा प्रॉफिट जनरेट होगा, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, बिल्कुल सिंपल है, कैंडल बता दूंगा, लेकिन रूल्स अगर नहीं लिखोगे तो रूल्स के बिना कैंडल ट्रेड करोगे तो कोई फायदा नहीं होगा। कैंडल आपको बता देते हैं सबसे पहले, ठीक है, फिर जिनको जल्दबाजी है वो अपना रूल्स खुद तैयार कर लेना। आप अपने रूल्स खुद तैयार कर, रूल्स गाइज कैसे तैयार होते हैं? रूल्स तैयार होते हैं गाइज, आप किसी ट्रेड को 100 बार, 70 80 बार, 90 बार किसी पैटर्न को ट्रेड कर लेते हो तो आपको चीज़ें समझ में आ जाती है, ये पता लग जाता है कहाँ पर वो एसएल होता है, कहाँ पर प्रॉफिट होता है, कब अच्छा प्रॉफिट होता है। तो जब आप वो चीज़ें समझ जाते हो तो सिंपल मतलब होता है कि बस आपका रूल वहीं पर आप खुद ही चीज़ें सेट कर लेते हो, डिसाइड कर लेते हो, ठीक है। तो हमने ट्रेड किया हुआ है तो अपना रूल हमने बना रखा है, तो अपना रूल हम आपको बताएंगे। आपको पसंद आए बैक टेस्ट करें, बैक टेस्ट करते हुए आपको लगे कि कुछ इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है तो आप वो भी कर सकते हैं, ठीक है। दो कैंडल गाइज इसमें आपको देखनी होती है, ठीक है, दो, दो कैंडल आपको देखनी है। पहली कैंडल से मतलब नहीं है आपको, दूसरी कैंडल से मतलब है। इस तरह के दो कैंडल बनेंगे गाइज, ठीक है। अब इनके नाम आपको कमेंट में लिखकर बताने हैं, हम नहीं बताएंगे आपको नाम, ठीक है। अब इस तरह की कैंडल आपके सामने बनेगी गाइज, और लेकिन इसमें कंडीशन क्या है, दूसरी कैंडल गाइज जो होती है, दूसरी सेकंड वाली जो गाइज कैंडल होती है, ये वाली, ये कैंडल आपकी रेड होनी चाहिए। ये वाली कैंडल जो जिससे हमने ग्रीन मार्क किया है, ये वाली कैंडल सेकंड कैंडल आपकी रेड होनी चाहिए, ये कंडीशन है, ठीक है। और पहली और जो ये वाली कैंडल बनेगी ये आपकी ग्रीन भी हो सकती है, रेड भी हो सकती है, ठीक है, इस तरह से बनेगी। और इधर जो बनेगी ये रेड होनी चाहिए, इसको रेड से बना दें क्या, ठीक है। यहाँ पर गाइस जो कैंडल बनेगी ये वाली, ये वाली आपकी रेड कैंडल बनेगी, ठीक है। तो आपको इसको ध्यान रखना है। इस तरह की आपकी दो कैंडल बनेगी। अभी अपन चार्ट पे देखेंगे डायरेक्ट और चीज़ों को समझेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको पुट की एंट्री बनानी है। एंट्री कहाँ बनानी है वो समझ लीजिए थोड़ा सा, फिर बैक टेस्ट करते हैं, फिर आपको चीज़ें चार्ट पर समझाते हैं। चार्ट ओपन कर रखा है, बैंक निफ्टी का चार्ट है। अच्छा देखो, ये प्लेटफॉर्म हमने धन का यूज़ किया हुआ है। धन प्लेटफॉर्म पे जो है गाइज क्या है, trading व्यू के साथ इनकी पार्टनरशिप है। तो trading व्यू के बहुत सारे फीचर गाइज आपको फ्री में मिल जाते हैं धन ऐप पर, ठीक है। तो आप चाहें तो इसको यूज़ कर सकते हैं कि जैसे मल्टीपल टाइम इंडिकेटर लगाना है, जैसे आप trading व्यू पर इंडिकेटर लगाते हो तो तीन इंडिकेटर आप वहाँ फ्री में लगा सकते हो। अगर तीन से चार इंडिकेटर गाइज आपको लगाने हैं तो उसके लिए आपको गाइज क्या करना होता है, उनका पेड वाला सब्सक्रिप्शन लेना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर आप जैसे एक ये लगा लिया, दो, तीन, ठीक है, चार, पाँच, इस तरह से कई इंडिकेटर आप यहाँ पर लगा सकते हो। बहुत सारे फीचर हैं। अगर आप चाहते हैं कि डिटेल वीडियो आपको प्रोवाइड करवाएं तो कमेंट करके बता दीजिए, आपको डिटेल वीडियो प्रोवाइड करवा देंगे। फिलहाल आप समझिए, चीज़ों को समझिए, कैसे candelstick आप कहाँ कहाँ ट्रेड करोगे उसको समझिए। अपन क्या डिस्कस कर रहे हैं, candelstick. कैंडल आपको बता दी, पहचानने का तरीका बता दिया। मान लीजिए मार्केट पहली कैंडल ओपन होती है सुबह नौ बज के सवा नौ बजे, मार्केट नौ पंद्रह पे ओपन हुई और पहली कैंडल एक बड़ी कैंडल बन जाती है, ठीक है गाइस। पहली कैंडल एक बड़ी कैंडल बन गई। तीन कंडीशन, दो कंडीशन बताएंगे, उसको नोट कर लेना। अब ये पहली कंडीशन लिख लीजिए, पहली कैंडल कोई बड़ी कैंडल बन गई तो इसका हाई मार्क कर लोगे, इसका लो मार्क कर लोगे। सिंपल सा मतलब हाई मार्क कर लिया, ये आपके लिए क्या हो गया, ये आपका रेजिस्टेंस हो गया, ठीक, और नीचे आपका सपोर्ट हो गया। अब यहाँ पर रेजिस्टेंस पर अगर वो कैंडल बनती है तो आपको पुट की एंट्री बनानी है, ट्रेड लेना है, ठीक है। पहली कंडीशन अगर ये कैंडल बड़ी है। दूसरी कंडीशन, मार्केट अगर ट्रेड कर रही है, मान लीजिए दोपहर हो गई, दोपहर बाद आप मार्केट ओपन करते हैं तो आप देखते हैं तो मार्केट इस तरीके से ट्रेड कर रही है, ठीक है। अब कहीं ना कहीं सपोर्ट ले रही होगी, कहीं भी मान लीजिए यहाँ तक आई फिर इधर गई, ठीक है। तो इस तरीके से मार्केट चल रही है। तो रेजिस्टेंस, एक रेजिस्टेंस यहाँ पर लिया, एक रेजिस्टेंस यहाँ पर लिया, एक रेजिस्टेंस यहाँ पर लिया, ठीक है। सपोर्ट से आपको मतलब नहीं है, कहीं भी ले रही हो। तो रेजिस्टेंस आपका गाइस यहाँ पर तीन रेजिस्टेंस आपके पास हो गए, ठीक है, तीन रेजिस्टेंस। अब आप समझिए, चीज़ों को समझिए। अभी आपकी जो ट्रेड है उसको आप ज़्यादा बार कैसे ले सकते हैं, मल्टीपल ट्रेड मतलब आपको महीने में कई ट्रेड मिल जाए, ऐसा आप कैसे कर सकते हो उसको समझिए। तो तीन रेजिस्टेंस आपके पास होना चाहिए। फोर्थ टाइम जब वो कैंडल बनेगी जो हमने आपको बताया इस तरीके से, तब आपको पुट की एंट्री लेनी है। ये आपको कब तक करना है, ये आपको 90 ट्रेड, जब तक आप 90 बार तीन रेजिस्टेंस आपको देखने हैं, 90 बार, 90 बार आपको तीन रेजिस्टेंस देखने हैं। उसके बाद जब 90 ट्रेड, 70-80 ट्रेड ले लोगे तो आपको दो रेजिस्टेंस देखने हैं, ठीक है। इस तरीके से, इस तरीके से मार्केट चलेगी, ठीक है। और आपको दो रेजिस्टेंस देखने हैं, फिर आप तीसरे रेजिस्टेंस पर जैसे ही कैंडल बनेगी आप पुट की एंट्री ले लोगे, ठीक है। इतना आप बेसिक कंसेप्ट क्लियर हो गया। दो सेटअप हमने आपको बता दिए।
कुल मिलाकर रेजिस्टेंस पर लेना है, ठीक है। लेकिन रेजिस्टेंस फाइंड आउट कैसे करना है ये हमने आपको बताया, ठीक है। सिंपल आपको बता दिया कि यहाँ पर शुरू में आपको तीन बार के रेजिस्टेंस पर देखना है, तीन रेजिस्टेंस, उसके बाद फोर्थ टाइम, फोर्थ टाइम जब अपना कैंडल बनेगी फोर्थ टाइम, तो आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है, ठीक है। और आपको इसी तरीके से ट्रेंड लाइन का भी रेजिस्टेंस ध्यान रखना है। ट्रेंड लाइन में भी आपको एक रेजिस्टेंस यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ, ठीक है, तीन रेजिस्टेंस आपको ट्रेंड लाइन में भी देखने हैं। सत्तर अस्सी ट्रेड होने के बाद आप दो रेजिस्टेंस पर भी इसको ट्रेड कर पाओगे, ठीक है। अब समझते हैं अपन बैक टेस्ट करके देखते हैं कैंडल और ढूंढने की कोशिश करते हैं। जैसे ये कैंडल है, ये ट्रेड नहीं है, ठीक है, दो कैंडल हमने आपको बताई है। चार्ट आपके सामने जूम कर दिया है ताकि चीज़ें आपको अच्छे से दिखती रहें। थोड़ा सा इसको इस तरीके से कर देते हैं। यहाँ पर देखिए, जैसे गाइज यहाँ पर मिल गई ये कैंडल, आप देख रहे हैं गाइज, ये देखिए ये ग्रीन बन गई, ठीक है, उसके बाद ये रेड बन गई। इसको थोड़ा सा और जूम कर देंगे, आपको क्लियर कट दिखेगा, चीज़ें आपके समझ में आएंगी, ठीक है। अब ये मत कहना कि ये हर रोज़ नहीं बनती, हर रोज़ नहीं बनती है, हर रोज़ कोई ना कोई कैंडल बन रही होती है। तो आप अगर candelstick की वीडियो चाहते हैं, अगर इस पर अच्छा रिस्पॉन्स आया इस वीडियो पे, ठीक है, इस वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स आया, अगर इस वीडियो को आप लोगों ने 800 लाइक गाइज पहुंचा दिया, 800 लाइक पहुंचा दोगे तो फिर, और कमेंट करके बताओगे कि आपको candelstick की वीडियो चाहिए, तो आपको और candelstick की वीडियो सेटअप की दे देंगे, ताकि आपको हर रोज़ कोई ना कोई ट्रेड, जो कोई अगर ना इंडिकेटर यूज़ करना चाहता है ना कोई पैटर्न यूज़ करना चाहता है, सिर्फ candelstick को ट्रेड करना है, तो आपको हम प्रोवाइड करवा देंगे candelstick का पैटर्न, ठीक है। अब ये वाला सेटअप देखिए बना, ये हमने आपको जो बताया ये ग्रीन बन गई, ये रेड भी हो सकती है, ये जो ग्रीन बनी है ना ये रेड भी हो सकती है, इससे मतलब नहीं है। ये जो सेकंड कैंडल बनी है ये आपकी रेड ही होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपकी एंट्री बनती है और ये आपका एसएल हो जाएगा। इससे थोड़ा सा 10 पॉइंट आप 12 पॉइंट अप साइड रहेंगे एसएल, और यहाँ से आप इस तरीके से ये आप देख रहे हैं कितना अच्छा प्रॉफिट आप यहाँ पर आपको मिला है। शुरू शुरू में गाइज इतना आप नहीं रुक पाओगे, इसीलिए आपको कह रहे हैं ट्रेड को छोटा अपना पेपर ट्रेड कीजिए या फिर आप रिस्क कैपेसिटी के हिसाब से सिंगल लॉट से ट्रेड कीजिए, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर हमारा देखिए गाइज, ये देखिए 32 पॉइंट है तो 10 पॉइंट अपर कर देते हैं, यानी लगभग 45 पॉइंट का अपन एसएल मानते हैं। और यहाँ पर देखिए वन इस टू टू का आपको टारगेट लेकर चलना है, ठीक है, पहला टारगेट। लेकिन 1.5 अगर आपको टारगेट गाइज मिल जाएगा ना तो वो आपके हाथ से जाना नहीं चाहिए। अब यहाँ पर देखिए वन वे आपको 117 पॉइंट गाइज यहाँ पर मिले हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पर एसएल को ट्रेल करते हैं, ट्रेलिंग एसएल कभी किसी और वीडियो में बताएंगे, फिलहाल आप one is to two, one is to three इतना लेकर चलिए टारगेट को, बस वन इस टू टू पर आप रिस्क रिवॉर्ड को मैनेज करके ट्रेड कीजिए, आप अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर पाएंगे। वैसे देखें तो तीन चार सौ पॉइंट मिल रहा है, लेकिन बीच में ये ग्रीन कैंडल बनेगी, आपको डर लगेगा, इस तरीके से आप रुक नहीं पाओगे। तो शुरू में आप इसी को अपना ट्रेड कीजिए, 100 पॉइंट डेढ़ सौ पॉइंट कवर करने की कोशिश कीजिए इस candelstick पर। आपको एसएल छोटा रखना है, ठीक है, बहुत बड़ी कैंडल बनेगी तब आपको ट्रेड नहीं करना है, जहां आपका एसएल छोटा बन रहा होगा सिर्फ वहीं पर आपको ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है, ठीक है।
अगर candelstick की वीडियो पे रिस्पांस अच्छा आया ना तो आपको ट्रेलिंग एसएल और, और भी पैटर्न्स बहुत सारी चीज़ें आपको सिखा देंगे मार्केट में, ठीक है। तो ये आपने देखा, यहाँ पर एक ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया और बहुत अच्छा प्रॉफिट हमने गाइज यहाँ पर जनरेट किया, ठीक है, रिस्क रिवॉर्ड रेशो के हिसाब से। उसके बाद और यहाँ पर candelstick फाइंड करने की कोशिश करते हैं गाइज उस तरीके से। अब यहाँ पर देखिए कैंडल ये भी बनी है, लेकिन ये आप ट्रेड नहीं करोगे, ये अपने सेटअप पर गाइज ये वाली कैंडल अपने सेटअप पर नहीं है, क्योंकि इससे पहले एक ग्रीन कैंडल हमें ठीक इसी तरह की चाहिए, ठीक है। आप इसको नाम twizzer top नाम दे सकते हैं, twizzer top नाम है। अब हमें नाम नहीं पता था जब हम ट्रेड करते थे, चार्ट को हमने ऑब्जर्व किया, मतलब चार्ट देखते रहते तो बार बार देखा, बैक टेस्ट में देखा चार्ट को, मतलब चार्ट जब देखते रहोगे ना आप रोज़ रोज़ चार्ट देखते रहोगे तो चीज़ें अपने आप समझ में आने लग जाती हैं, आपको दिखने लग जाती हैं चीज़ें। तो हमें दिखा कि जब ये इस तरह से कैंडल बनती है, दो कैंडल, ठीक है, जब हमें हमने देखा कि ये दो कैंडल इकट्ठे बनती हैं तो मार्केट नीचे एक मूव अच्छा देती है, तो इसलिए हम वेट करते रहे। यहाँ पर देखिए गाइज, अभी वही सिचुएशन गाइज यहाँ पर बनी है, ठीक है। यहाँ पर गाइज यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर आपको वो सिचुएशन गाइज मिलेगी इस वाली कैंडल पर, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये वाली, ये कैंडल गाइज देखिए यहाँ पर, और ठीक है यहाँ पर अगली ग्रीन कैंडल बनती है, हमारी एंट्री बनती है, ये हमारा एसएल हो गया। और यहाँ से आप देखिए वन वे हम हमने कितना अच्छा यहाँ पर गाइज अपन ने प्रॉफिट बुक किया, ठीक है। प्रॉफिट मतलब आप ऐसे तो आपने अभी बुक नहीं किया, लेकिन जब ट्रेड को एग्जीक्यूट करोगे ध्यान रख लो इस कैंडल को जब भी बनेगी ट्रेड आप एग्जीक्यूट कीजिए, अपना एक थोड़ा ट्रेड पेपर ट्रेड करके देख लीजिए, नहीं तो सिंगल लॉट से रिस्क कैपेसिटी के हिसाब से ट्रेड करके देखिए, आप अच्छा प्रॉफिट गाइज यहाँ पर जनरेट कर पाएंगे। यहाँ पर इसकी ओपनिंग पर गाइज यहाँ पर एंट्री होती है, ठीक है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा लॉस दिखाता है, यहाँ देखिए तीस बत्तीस पॉइंट बयालीस पॉइंट मान लेते हैं ऐसा, और यहाँ पर देखो एक सौ दस पॉइंट सौ पॉइंट हमने बड़े आराम से कैप्चर किए, ठीक है। वन वे आपको मूव मिलता है ना तो बहुत अच्छा प्रॉफिट आपका बनता है, और गिरती मार्केट में पैसा तेज़ी से बनता है, ठीक है। ये आपने देख लिया। तो इस तरह से आप कहीं भी मतलब आप बैक टेस्ट कर लेना आज, ठीक है। जब आपको कैंडल मिले कोशिश करना आप 150 कैंडल आप इस तरह की ढूंढ लो, 150 ट्रेड आप बैक टेस्ट कर लो तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। यहाँ पर देखो ये वाला कर्सर देखो, अब यहाँ पर ट्रेड आपका एग्जीक्यूट हुआ है, ये अच्छा प्रॉफिट है यहाँ आपने जनरेट किया है, ठीक है गाइस। यहाँ पर देखिए, और उसके बाद यहाँ पर देखिए ठीक इसी तरीके से और भी बैक टेस्ट जितना आप चाहें मतलब उस तरीके से ढूंढ सकते हैं। अभी हम सिर्फ कैंडल यहाँ पर ढूंढ ढूंढ के आपके लिए अगर ढूंढेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो थोड़ी सी मेहनत आप भी कर लीजिएगा। यहाँ पर देखो कर्सर देखो, यहाँ पर गाइस ये वाला, ये वाला पॉइंट देखो, है ना, इस पॉइंट पर भी यहाँ पर आपको ये देखिए ये दोनों कैंडल आपकी रेड बनी है, तो यहाँ पर भी आपकी एंट्री बनती है, ये मूव आप कैप्चर करोगे, ये आपका एसएल रहेगा इधर, ठीक है।
बहुत अच्छा प्रॉफिट आप यहाँ पर भी सौ डेढ़ सौ पॉइंट बड़े आराम से आपको मिल रहे हैं। जब भी ये बनेगी ना कैंडल, जब भी बनेगी, ऐसा नहीं हम कह रहे कि रोज़ बनेगी, लेकिन जब भी बनेगी तब आपको ये बढ़िया प्रॉफिट देकर जाएगी। रेजिस्टेंस पहचानने का तरीका आपको बता दिया है। रेजिस्टेंस अगर आप पहचान लोगे तो आप जाहिर सी बात है आप प्रॉफिट अच्छा जनरेट कर पाओगे, मार्केट से पैसा आपका निकलेगा गाइस, ठीक है। बस जो आपको बताया उसको फॉलो करोगे रूल को तो आप प्रॉफिट बना पाओगे। मार्केट में कैंडल ये बनती रहती है तो आपको रेजिस्टेंस सिर्फ फाइंड आउट करने की कोशिश है करनी है, और रेजिस्टेंस फाइंड आउट करने का हमने आपको तरीका गाइस बता दिया है, ठीक है। तो आपको सिर्फ उसी तरीके से रेजिस्टेंस को फाइंड आउट करना है और ट्रेड को एग्जीक्यूट करना है, ठीक है। अब देखते हैं कहाँ पर बनी है, आपको दिखाते हैं जहाँ पर दो तीन बार रेजिस्टेंस हुआ हो, लिया हो मार्केट ने, ठीक है गाइज। अभी जैसे यहाँ पर देखते हैं एक रेजिस्टेंस, दो रेजिस्टेंस, और गाइज यहाँ पर देखते हैं एक दो, यहाँ पर आपका ट्रेड गाइज नहीं बन रहा है, ठीक है। तो और बैक टेस्ट करने की कोशिश करते हैं, और गाइज यहाँ पर देखते हैं एक रेजिस्टेंस, दो रेजिस्टेंस, तीसरा, यहाँ पर फोर्थ टाइम बना है, ये वाला प्रॉफिट गाइज यहाँ पर आप जनरेट कर पाओगे, ठीक है। तो चीज़ों को समझिए आप, बैक टेस्ट कीजिए, आपको बता दिया है लाइव मार्केट में चीज़ें आपको दिखती रहेंगी, आराम से आप समझते रहोगे, और जब लाइव मार्केट में आप देखोगे तो आपको बड़े आराम से ट्रेड को एग्जीक्यूट एग्जीक्यूट कर पाओगे, आपको समझ में आ जाएगा कहाँ पर ट्रेड को लेना है, कहाँ पर ट्रेड को नहीं लेना, ठीक है। हमेशा नहीं मिलेगी, लेकिन ये कैंडल आपको जो बताया जब मिलेगी तो प्रॉफिट ये हमेशा देगी, इतना आप समझ कर चलिए, ठीक है। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी समझ आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कोई सवाल है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।